है दोस्तों आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर। मैं आज आप लोगों को बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने वाला हूं। Bharat ke nimnalikhit mahapurushon ke bare mein बताऊंगा। देखिए इससे एक क्वेश्चन जरूर आएगा और आपको यही पॉइंट नहीं और से बहुत से महान पुरुषों के बारे में जानना होगा, उनके बारे में पढ़ना होगा। तो इसमें से जो कुछ है उसके बारे में मैं बता रहा हूँ, आप लोग ध्यान से सुनेंगे या देखेंगे, ठीक है। तो चलिए, पहला है सुंदरलाल बहुगुणा, चिपको आंदोलन के प्रमुख नेता थे। जो चिपको आंदोलन हुआ था ना, पेड़ से चिपकने का, उसका ये मतलब प्रमुख नेता थे, जिन्हें उन्नीस सौ चौरासी में राष्ट्रीय एकता पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगली पॉइंट जो है वह झांसी की रानी है। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई एक कुशल शासक थी। उन्होंने अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता की प्रथम लड़ाई में अंग्रेजों से लोहा लिया और वीर गति को प्राप्त हुई। अगला जो पॉइंट है वह है टीपू सुल्तान। हैदर अली की मृत्यु के बाद उसके पुत्र टीपू सुल्तान ने मैसूर के सेना की कमान संभाली। वो अपने पिता के ही भांति योग्य एवं पराक्रमी था। टीपू और मराठों के मध्य सत्रह सौ पचासी से सत्रह सौ सतासी तक एक संघर्ष हुआ, जिसमें टीपू कई मराठा संस्थान स्थानों को जीतने में सफल रहा। अगला है राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय बंगाल के एक प्रतिष्ठित ब्राह्मण परिवार में पैदा हुए थे। सत्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी में राजा राम मोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। इस समाज के कार्यक्रम में हिंदू, मुस्लिम और ईसाई तीन धर्मों के अच्छे गुण गुणों का समावेश किया गया। सुभाष चंद्र बोस को की अपनी पुस्तक द इंडियन स्ट्रगल में राजा राम मोहन राय के भारतीय नव जागरण का अग्रदूत और सुधार आंदोलन का प्रवर्तक बताया गया है। अगला जो है ये ओ ह्यूम, इसके बारे में भी जानते होंगे। एलियन ऑक्टेवियस ह्यूम को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का जन्मदाता कहा जाता है। ह्यूम अठारह सौ बिरासी ईस्वी में आईसीएस से अवकाश प्राप्त कर अपने विचारों को कार्यान्वित करने में लग गए थे। लाला लाजपत राय यह भी जान मानते हैं कि ह्यूम महोदय का विचार कांग्रेस की स्थापना में उच्च था। ह्यूम के हृदय में स्वतंत्रता हेतु गहरी भावना और उनका हृदय भारत की निर्धनता तथा दुर्दशा पर रोता था। अगली जो पॉइंट है वह है महारानी विक्टोरिया। अठारह सौ उन्नीस में और से लेकर के उन्नीस सौ एक तक ये रहे। ब्रिटेन तथा आयरलैंड की राज रानी, जिसका शासनकाल हर दृष्टि से शानदार था। अगला जो पॉइंट है वह है सत्यजीत राय। अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त भारतीय बंगला जो है फिल्म निर्देशक, कलाकार एवं संगीतज्ञ। इनकी फिल्मों को देश विदेश में अनेक पुरस्कार मिल चुके हैं। श्री रे को रेमन मैग्सेसे पुरस्कार तथा भारत रत्न मरणोपरांत से सम्मानित किया गया। क्लियर।
अगली जो पॉइंट है वह है डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह। बिहार विभूति डॉक्टर अनुग्रह नारायण सिंह का जन्म 18 जून अठारह सौ सतासी ईस्वी को गया मंडल के औरंगाबाद के एक गांव में हुआ था। इनकी प्रारंभिक शिक्षा गया में, इंटर व बीए की शिक्षा पटना विश्वविद्यालय में हुई। श्री सिंह ने 1914 में कलकत्ता विश्वविद्यालय से एमए और बीएल की उपाधि प्राप्त की। 1948 ईस्वी में इनको अब पटना विश्वविद्यालय ने पीएचडी की मानद उपाधि प्रदान की। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के यह अनुयायी थे। कार्य अनुग्रह नारायण सिंह का उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी में शामिल हुए और 1935 में महामंत्री निर्वाचित हुए। 1928 से 29 ईस्वी में बिहार प्रांतीय कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष चुने गए। उन्नीस सौ इक्कीस ईस्वी में ही ये अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की विषय समिति के सदस्य निर्वाचित हुए तथा 1930 ईस्वी तक रहे। अगला जो है उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में हुए कांग्रेस की स्वागत समिति तथा 1940 ईस्वी में रामगढ़ कांग्रेस के महामंत्री हुए। नवंबर उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में पटना शाहाबाद निर्वाचित क्षेत्र से ये केंद्रीय लेजिस्लेटिव असेंबली के सदस्य निर्वाचित हुए। उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में बिहार के प्रथम कांग्रेस सरकार में वित्त मंत्रालय का प्रभार सौंपा सौंपा गया। उन्नीस सौ बावन में बिहार राज्य के वित्त श्रम जानकारी का वाणिज्य मंत्री भी रहे। इनकी मृत्यु 5 जुलाई उन्नीस सौ सत्तावन को हुई। श्री अनुग्रह नारायण सिंह को बिहार विभूति कहा जाता है। इनके नाम पर पटना एवं गया में कई शिक्षण संस्थाएं। अनुग्रह बाबू ने असीमित कार्य किए। इनका जीवन सेवा परोपकार परामर्श का पर्याय रहा। शिक्षा के क्षेत्र में इन्होंने अनेक कार्य किए। अगली जो पॉइंट है वह है एनी बेसेंट। एनी बेसेंट को भी आप लोग जानते होंगे कि अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में ब्रिटेन से भारत आई थी। वे भारत की स्वतंत्रता की हिमायती थी और भारत के स्वतंत्रता आंदोलन के प्रति इनका योगदान सदैव स्मरणीय रहेगा। भारत में ये थियोसोफिकल सोसाइटी की समस्या और पारसी धर्म को पुनरुज्जीवित करने की आकांक्षी थी। उन्नीस सौ अठारह ईस्वी में उन्होंने इन्होंने भारत में होम रूल लीग की स्थापना की थी। अगला जो पॉइंट है दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी आधुनिक भारत के निर्माताओं में से एक है। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक सदस्यों में से एक थे। ये बंबई के एक अगर अन्य समाज सुधारक थे। पारसी धर्म के सुधारक के लिए गठित संस्थाओं के संस्थापकों में एक ये भी थे। ये एक आर्थिक विचारक थे। इन्होंने प्रतिभा पलायन का सिद्धांत प्रस्तुत किया था। इस महान स्वतंत्रता संग्राम योद्धाओं को भारत का पितामह तथा भारतीय राजनीति तथा अर्थशास्त्र का जनक कहा जाता था। हम्म वह इंडियन नेशनल कांग्रेस के संस्थापकों में से एक थे। वह कांग्रेस के तीन बार अध्यक्ष चुने गए थे। वह पहले भारतीय थे जिन्होंने ब्रिटिश संसद हाउस ऑफ कॉमन्स का सदस्य चुना गया था। उनकी पुस्तक पॉवर्टी एंड अन ब्रिटिश रूल इन इंडिया अत्यंत चर्चित है। अगला जो पॉइंट है वह है डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया एक राजनीतिक नेता थे जिनकी विचारधारा समाजवादी अवधारणाओं से प्रेरित थी। ये एक विद्वान और शास्त्री थे तथा दलित, पिछड़े और गरीबों को राष्ट्रीय जीवन धारा में समानता के स्तर पर प्रतिष्ठित करने के लिए आजीवन संघर्ष करते रहे। महिलाओं के लिए आरक्षण का सिद्धांत सर्वप्रथम इन्होंने ही प्रतिपादित किया। देखिए, अगर आप लोगों को स्पीड ज़्यादा लग रहा होगा तो आप लोग इसको कम करके भी सुन सकते हैं। क्लियर? चौधरी चरण सिंह, आ नहीं तो कमेंट करेंगे तो हम धीरे धीरे बोलेंगे, परंतु धीरे धीरे बोलने से वीडियो लेंदी हो जाता है, आप लोग जानते होंगे। तो चलिए देखते हैं चौधरी चरण सिंह के बारे में। चौधरी चरण सिंह भारत के एक गांधीवादी नेता थे और किसानों तथा दलितों के कल्याण हेतु आजीवन संघर्षरत रहे। ये उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री रहे थे और बाद में बहुत कम समय के लिए आपातकाल के दौरान भारत के प्रधानमंत्री भी रहे थे। ये ग्रामोद्धार के लिए सदैव प्रयत्नशील रहे। अगला जो है वह है सर सैयद सैयद अहमद खां। सर सैयद अहमद खां 1817 से अठारह तक है, है ना। एक प्रसिद्ध मुस्लिम समाज सुधारक के रूप में चर्चित रहे। ये रूढ़ियों और अज्ञानता के विरुद्ध सतत संघर्ष संघर्षरत रहे। इनकी विचारधारा आधुनिक वैज्ञानिकता से प्रभावित थी। आधुनिक शिक्षा के प्रचार प्रसार हेतु उन्होंने अलीगढ़ में होमंडन सॉरी मोहम्मडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की की जो बाद में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के रूप में परिणत हो गया। भारत के राष्ट्रवादी आंदोलन को उनसे योगदान नहीं मिला क्योंकि वे इस आंदोलन पर हिंदुओं का वर्चस्व कायम समझते थे। उनकी इस समस्या में मुसलमानों में सांप्रदायिक एवं पृथकतावादी प्रवृत्ति को बल मिला, जो राष्ट्रीय हित के लिए अंतक सिद्ध हुआ। क्लियर? अगला जो पॉइंट है और इस क्वेश्चन का लास्ट जो पॉइंट है वह है ईश्वर चंद्र विद्यासागर। हम्म ईश्वर चंद्र विद्यासागर के बारे में आप लोग किसी बुक में पढ़े होंगे जरूर। 1820 से अठारह तक ये रहे, एक महान विद्वान एवं समाज सुधारक थे। राजा राम मोहन राय के उत्तराधिकारी के रूप में समाज सुधारक की पक्ष में उन्होंने राम मोहन राय के आंदोलन को आगे सॉरी दिशा में उन्होंने महत्वपूर्ण योगदान दिया। बाल विवाह के विरोध और विधवा पुनर्विवाह के पक्ष में उन्होंने राम राम मोहन राय के आंदोलन को आगे बढ़ाया। उन्होंने विधवा विवाह को कानूनी रूप दिलाया और महिलाओं के बीच शिक्षा के प्रसार के लिए बंगाल में स्कूल की स्थापना की। वे महिलाओं के उत्थान के लिए बहुत बड़े पक्षधर थे। तो चलिए इस तरह से हम लोग देखें और इसी तरह से और भी जो महान पुरुष है उसके बारे में अगले वीडियो में देखेंगे। तब तक आप लोग अच्छे से पढ़ाई कीजिए और देखते रहिएगा, क्योंकि आपका जो ये लास्ट एग्जाम है पार्ट थ्री का, अगर आप लोग पिछले पार्ट वन और पार्ट टू में अगर अंक कम अर्जित किए होंगे, अगर इस बार कर लेते हैं तो सबका ऐड होकर के एक साथ मिलेगा इस बार। तो देखेंगे कि आप लोग क्या करते हैं, ज़रूर अच्छा करेंगे, आशा करते हैं आप लोग एक बार ज़रूर देखते रहेंगे, आप पढ़ते रहेंगे, कहीं भी हो कहीं आप पढ़ते रहेंगे, सुनते रहेंगे। ठीक है, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.